नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पे, जहां पर हम आप सभी लोगों के लिए लेकर के आते हैं गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड डिटेल्ड नोटिफिकेशन वीडियो। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं directorate general of home guard के द्वारा दिल्ली में दस हज़ार दो सौ पचासी पदों के ऊपर निकाली गई होम गार्ड की भर्ती के लिए। दोस्तों, आज का जो वीडियो है उसमें मैं आप लोगों को दिल्ली होम गार्ड की जो रिक्रूटमेंट होने जा रही है 2024 में, जो भर्ती आई है, जो दस हज़ार दो सौ पचासी पदों पर जो वैकेंसी आई है, उसका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इवन फॉर्म भरने भी स्टार्ट हो चुके हैं। मैं वीडियो को दो दिन लेट बना रहा हूँ। आप सभी से अनुरोध है कि वीडियो को अंत तक देखें, तभी आप लोगों को पता चल जाएगा कि कौन लोग इस भर्ती के लिए एप्लीकेबल हैं, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, एज लिमिट क्या होनी चाहिए और फिजिकल एफिशिएंसी जो टेस्ट होगा, जो फिजिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए कैंडिडेट का, वो क्या होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो में अंत तक बने रहें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर ज़रूर कर दें। और जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, उन साथी लोगों से ये भी रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सब्सक्रिप्शन बटन, सब्सक्राइब पर बटन के साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दें, ताकि हमारा नोटिफिकेशन, वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों चलिए, ये है Delhi directorate general of home guard यानी डीजीएचजी की Official website. आप यहाँ से नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये जो एनरोलमेंट 2024 है, यहाँ पर ये नोटिफिकेशन है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और अगर हमें पोर्टल के ऊपर जाना है तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और पोर्टल के ऊपर आप चले जाएंगे और यहाँ से आप रजिस्टर कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि online application portal for enrolment of home guard Delhi advertisement, उसको आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, उसकी जो डेट है वो 24 जनवरी 2024 से ये एप्लीकेशन फॉर्म के जो आवेदन है वो स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट जो होगी वो फरवरी में 13 फरवरी होगी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए डिटेल्ड देखते हैं कैंडिडेट को रजिस्टर्ड करने के लिए क्या करना है। अप्लाई ऑनलाइन पे जाना है और यहाँ से अप्लाई करना है। दोस्तों इसका मैं एक सेपरेट वीडियो लेकर के आऊँगा। आज के इस वीडियो में मैं डिटेल्ड नोटिस नोटिफिकेशन पर बात करने वाला हूँ और हम देखने वाले हैं जो भी हमारे सारे क्वेश्चंस होते हैं। आपको जो फोटो है, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो है, सिग्नेचर है और कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्या साइज़ में चाहिए, वो सारी चीज़ें हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम उस नोटिफिकेशन को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगी। चलिए दोस्तों, ये है गवर्नमेंट ऑफ एनसीटी of Delhi Directorate General of Home Guards के द्वारा निकाला गया एडवर्टीजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि शब्दार्थ क्लासिफाइड। ठीक है दोस्तों, 2023-24 के लिए दिल्ली होमगार्ड के अंदर निकाली गई वैकेंसीज के लिए। दोस्तों अगर मैं बात करूं कि इसकी जो Official website है वो ये है जो मैंने सर्कल की है, और ये आपको डिस्क्रिप्शन में भी दी गई है, वहाँ से आप डायरेक्टली इसकी ऑफिशियल क्लिक करके वहाँ से इसकी Official website पर जा सकते हैं। अगर मैं बात करूं एप्लीकेशन फॉर्म के अप्लाई करने की, तो केवल और केवल आप इसमें ऑनलाइन मोड में ही एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा इसका कोई अनदर मीडियम नहीं है कि आप कैसे ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करें, केवल और केवल ऑनलाइन मोड में ही एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा। ठीक है, application received through any other mode shall stand summarily rejected, no correspondence will be entertained in this regard. दोस्तों सबसे बड़ी बात यह कि जब हम भी कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो एप्लीकेशन फॉर्म के लिए अप्लाई करना है वो कब से हम कर रहे हैं और कब तक एप्लीकेशन फॉर्म रहेगा। ऑल दो कभी भी कैंडिडेट को इस चीज़ का इंतज़ार नहीं करना चाहिए दोस्तों कि लास्ट डेट क्या है, ठीक है ना। हमें हमेशा किसी भी एप्लीकेशन फॉर्म को लास्ट डेट से पहले भर देना चाहिए और जिस दिन स्टार्ट हो रहे हैं उससे एक दो दिन का समय ले लेना चाहिए, क्योंकि इन केस आ, कुछ गलतियों का पता लग जाता है हमें, आ, दूसरे कैंडिडेट से ये जानने का मौका मिल जाता है। जैसे अब तो यूट्यूब एक बहुत अच्छा सहारा है, वहाँ से हमें पता लग जाता है कि किन किन चीज़ों की हमें रिक्वायरमेंट है। पहले अच्छे से चीज़ों को समझ लें और फिर अपने अप्लाई करें, आवेदन करें। दोस्तों अगर बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स की कि कब से ये एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, कब से हम अप्लाई कर सकते हैं, तो opening date for submission of online application form 24 जनवरी 2024, यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म के लिए जो अप्लाई है या आवेदन करना है वो शुरू हो चुका है। और बात करें अंतिम तिथि की कि कब तक आप लास्ट एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं, तो वो है 13 फरवरी 2024। जी हाँ दोस्तों, 24 जनवरी से ये एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं और 13 फरवरी तक आप अंतिम रूप से अप्लाई कर सकते हैं। होमगार्ड जो है वो एक वॉलंटरी बॉडी ऑफ पर्सन्स है, जैसे बॉम्बे होमगार्ड एक्ट 1947 के अकॉर्डिंग दिल्ली में इसको एक्सटेंड किया गया था, ठीक है ना। आ, तो present enrolment of home guard volunteers is for the voluntary service as per Bombay Home Guard Act 1947, Delhi Home Guard Rules 1959 for stipulated term only. दोस्तों यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि जो आ, है कि वो क्या क्या है। देखिए, online application are invited for enrolment of 10,250 home guard volunteers for a team of 3 years which may be extended by 2 years with 15%, 7.5% and 27% reservation of SC, ST and OBC classes candidates respectively. दोस्तों इसमें मैं बता दूं आपको कि 10,285 पदों के लिए दिल्ली में होमगार्ड की वैकेंसी निकाली गई है और ये 3 इयर्स तक के लिए पहले निकाली जा रही है और इसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है आगे दो, अगले 2 साल के लिए।
एससी के लिए पंद्रह परसेंट का रिजर्वेशन है, एसटी के लिए साढ़े सात परसेंट का रिजर्वेशन है और ओबीसी कैटेगरी जो दिल्ली से बिलोंग करते हैं उनका सत्ताईस प्रतिशत का रिजर्वेशन यहाँ पे सीट रिजर्व रखी गई है। Out of each category one third vacancies जो हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हर एक कैटेगरी का वन थर्ड वैकेंसीज जो हैं वो सीधे सीधे हॉरिजॉन्टली वुमेन के लिए रिजर्व्ड हैं। Ten percent of the vacancies are also reserved for the ex serviceman falling with each ex C A P F personnel हो गए, failing with both from the normal candidates. ठीक है दोस्तों, चलिए वैकेंसीज जो हैं वो टेंटेटिव हैं, इनको घटाया बढ़ाया जा सकता है। इसका जो फाइनल डिसीजन होगा वो केवल और केवल डीजीएचजी के हाथ में होगा। दोस्तों एक इम्पोर्टेंट चीज़ आ, बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की कि क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। मैं अगर आपको बता दूं कि जो कैंडिडेट है वो दिल्ली का रेजिडेंट होना चाहिए, ठीक है ना, और citizen of India and Delhi का रेजिडेंट होना चाहिए। बाहर के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। अगर मैं बात करूं दिल्ली के प्रूफ के लिए कि कौन सा प्रूफ वो दिल्ली के लिए अपलोड कर सकते हैं, तो candidate must possesses any of the document, उसके पास दिल्ली का पासपोर्ट हो, election commission photo ID card हो, वोटर आईडी उसके पास होना चाहिए, current and valid ration card bearing his name and photograph, उसके पास अगर राशन कार्ड में उसका फोटो है, राशन कार्ड होना चाहिए और उसमें उसका नाम और फोटोग्राफ होना चाहिए। If the ration card is without photograph of the candidate, it is required to be supported by another ID proof bearing photograph of the applicant. उसके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए जो दिल्ली की ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी से इश्यू हो, duly attested passport of public sector bank accounting have photograph with the residential address in the Delhi, ठीक है, और सर्टिफिकेट होना चाहिए उसके पास, जैसे कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, computer authorised government authority of revenue department का उसके पास सर्टिफिकेट इश्यूड होना चाहिए, जैसे कि डोमोसाइल सर्टिफिकेट हो गया, कास्ट सर्टिफिकेट हो गया। वो ये बताएंगे कि ये proof of resident of Delhi है, ठीक है, इनमें से कोई भी एक होना चाहिए। अगर मैं बात करूं एज क्राइटेरिया की कि कैंडिडेट की एज कितनी होनी चाहिए दोस्तों, कैंडिडेट की जो मिनिमम एज है वो ट्वेंटी ईयर्स होनी चाहिए और मैक्सिमम एज फोर्टी फाइव ईयर्स होनी चाहिए। कैंडिडेट दो जनवरी उन्नीस सौ उनासी से पहले पैदा ना हुआ हो और एक जनवरी दो हज़ार चार के बाद पैदा ना हुआ हो। अगर मैं बात करूं एक्स सर्विसमैन और ex C A P F personnels के लिए, उनकी जो मैक्सिमम एज है वो ट्वेंटी फिफ्टी फोर ईयर्स के जो कैंडिडेट हैं वो फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों बात करूं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की कि कौन लोगों की जो, जो साथी लोग इसमें आवेदन करना चाहते हैं, होमगार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उनकी जो उच्चतम क्वालिफिकेशन है वो कितनी होनी चाहिए। जो रिक्वायर्ड एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो है कि उसने ट्वेल्थ पास कर रखा हो, सीनियर सेकेंडरी स्कूलिंग कर रखी हो और एक्स सर्विसमैन के लिए टेंथ क्लास चलेगा। ठीक है दोस्तों, हाइट की मैं बात करूं दोस्तों, मैंने कहा था कि फिजिकल स्टैंडर्ड्स की बात कर लेते हैं कि फिजिकल स्टैंडर्ड्स कितना चाहिए। तो दिल्ली में होमगार्ड के लिए अप्लाई करने के लिए जो कैंडिडेट की मिनिमम हाइट है वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल की जो मिनिमम हाइट है वो 152 सेंटीमीटर्स होनी चाहिए। ये बात ध्यान रखनी है कि candidate should have been a possession of the required certificates, documents regarding proof of resident of union territory of Delhi, education, age reservation and bonus mark during document verification after written examination. All these documents should have been issued before the date of publication of advertisement of enrollment. दोस्तों, इस बात का याद रखना है कि जो आवेदक आवेदन करना चाहते हैं या जो एप्लीकेंट्स DELHI HOME GUARD के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वो उनको ये प्रूफ देना पड़ेगा, उनके पास प्रूफ होना चाहिए कि वो दिल्ली के रेजिडेंट है। दूसरा, education, age, reservation, bonus marks, उनके सब कुछ जब आवेदन शुरू हो रहे हैं यानी कि 24 जनवरी 2000 एडवर्टीजमेंट से पहले के होने चाहिए, ये नहीं कि उसके बाद बनवाए हैं। ठीक है दोस्तों, बात करें candidate must qualify the race. अच्छा, बात कर लेते हैं क्या किसी तरह का कोई फिजिकल भी होने वाला है, तो बिल्कुल हाँ दोस्तों, DELHI HOME GUARD में फिजिकल भी डेफिनेटली होने वाला है कैंडिडेट का। जो कैंडिडेट रिटन एग्जाम क्वालिफाई करेंगे वो आगे फिजिकल के लिए जाएंगे। अब फिजिकल का क्या कंडीशन है, क्या क्राइटेरिया है। Candidate must qualify the race, candidate को जो है वो रेस क्लियर करनी है। अच्छा, एज कैटेगरी के हिसाब से रेस का जो डिस्टेंस टाइम है वो अलग-अलग है। मैं बात कर लेता हूँ 1 जनवरी 2024 को मेल कैंडिडेट के लिए जो ए रेस का क्राइटेरिया है वो क्या है। अगर कैंडिडेट की उम्र 30 साल तक है तो उसे 1600 मीटर की जो दौड़ है वो 6 मिनट में कंप्लीट करनी है। अगर कैंडिडेट 30 साल से 40 साल के बीच है तो उसको 1600 मीटर की दौड़ जो है वो 7 मिनट में कंप्लीट करनी है। मतलब उन्हें सीधे सीधे 1 मिनट का ज़्यादा दिया जाता है क्योंकि एज में बढ़ गया। 40 से 45 साल का कैंडिडेट है तो उन्हें 1600 मीटर की दौड़ जो है वो 8 मिनट में करनी है। और एक्स सर्विसमैन और सीएपीएफ का कैंडिडेट है तो मतलब 45 साल से 54 साल के बीच में है तो उनको 1600 मीटर की जो दौड़ है वो 10 मिनट में पूरी करनी है। ठीक है दोस्तों, सिमिलरली फीमेल कैंडिडेट के लिए भी कुछ इसी तरह से है। अगर 30 साल तक है तो उन्हें 1600 मीटर की दौड़ 8 मिनट में कंप्लीट करनी है। 30 से 40 साल के बीच है महिला कैंडिडेट की उम्र है तो उसे 1600 मीटर की जो दौड़ है वो 9 मिनट में कंप्लीट करनी है। 40 से 45 साल की जो महिला है उन्हें 1600 मीटर की दौड़ 10 मिनट में कंप्लीट करनी है। और एक्स सर्विसमैन है, महिला है तो उसे 1600 मीटर 12 मिनट में कंप्लीट करनी है। ठीक है दोस्तों, ये था फिजिकल स्टैंडर्ड। केवल और केवल फिजिकल टेस्ट में उनकी सेव केवल और केवल रेस होगी जो कि 1600 मीटर की होगी और उनकी उम्र के हिसाब से उनको अलग-अलग टाइम ड्यूरेशन दी गई है। Only those candidate who qualify in physical measurement and efficiency test, यानी कि जो कैंडिडेट फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट को पास करेंगे केवल वही कैंडिडेट रिटर्न के लिए शॉर्टलिस्ट होंगे, वही रिटन एग्जाम में अपीयर हो सकते हैं। ये लिखा हुआ है, selection will be made as per the merit which shall be finalised by adding bonus marks wherever applicable to the written examination marks. Selected candidates will have to qualify medical examination. जो कैंडिडेट रिटन के बाद सिलेक्ट होंगे उनका मेडिकल टेस्ट होगा and they will have to submit their police clearance certificate PCC उनको सबमिट करना होगा, which can be obtained from Delhi police website, जो कि दिल्ली पुलिस वेबसाइट से सर, क्या किया जा सकता है, अब डाउनलोड किया जा, आ, बनवाया जा सकता है। और detailed instructions are available on the enrolment portal and website of D G H G. दोस्तों सबसे बड़ी बात, जब भी कोई एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं तो हमारा ये रहता है कि फ़ीस कितनी लग रही है एप्लीकेशन फॉर्म की और वो फ़ीस कैसे पे होगी। दोस्तों अगर मैं एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूँ तो हंड्रेड रुपीज़ हर एक कैंडिडेट को देना है। ये किसी भी कैटेगरी का हो, ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो, जनरल हो, ठीक है, एससी हो, एसटी हो, महिला कैंडिडेट हो या मेल कैंडिडेट हो, सभी की जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो हंड्रेड रुपीज़ है। Application fees once paid will not be refunded under any circumstances. और जो फीस पे होगी वो ऑनलाइन मोड में ही होगी। ऑनलाइन मोड में जैसे एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो रहा है वैसे ही फीस सबमिट होगी। ठीक है दोस्तों, बात करें हाउ To Apply. दोस्तों आपको सीधे सीधे करना क्या है, इस Official website के ऊपर जाना है और वहाँ से अप्लाई करना है। Candidate can apply on enrolment portal of D G H G, ठीक है, और portal can also reached from the website this, ये Delhi home guards dot N I C dot in, यहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये सेम नोटिफिकेशन हिंदी में है, ठीक है, मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं। तो ये था दिल्ली के अंदर directorate general of home guards के अंदर के द्वारा लाई गई दस हज़ार दो सौ पचासी पदों पर लाई गई दिल्ली होमगार्ड की वैकेंसी, जो कि अगले तीन साल के लिए रखे जाने और उनको अगले दो साल के लिए उनका एक्सटेंड भी किया जा सकता है। दोस्तों अगर कोई चीज़ ऐसी रह गई है जो आपको समझ नहीं आई है तो हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ। और अगर आपको लगता है कि एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने में आपको कठिनाइयाँ आ रही हैं, किसी तरह की कोई समस्या आ रही है, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। हम आपको स्टेप वाइज फॉर्म फिल करके भी बताएँगे कि कैसे आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए फिर मैं आपको कुछ और चीज़ें इसकी Official website से बता देता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे आप, जैसे पास, पास फोटो, फोटो का जो साइज़ है वो क्या होना चाहिए, ये सारी चीज़ें, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बता दिए है ना। तो आप फॉर्म भरना स्टार्ट करें, अगर कहीं पे लगता है कोई दिक्कत है तो हमारे कमेंट करके हमें ज़रूर बता दें, हम ज़रूर वहाँ रिप्लाई करेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अच्छा मौका है, जो कैंडिडेट्स कुछ नहीं कर रहे हैं, इधर उधर जॉब कर रहे थे या जो आ, सेल्फ डिफेंस में जॉब कर रहे थे, ठीक है ना, डिफेंस में जॉब कर रहे थे, मतलब दिल्ली गवर्नमेंट के जो वो मार्शल में जॉब कर रहे थे, उन लोगों के पास एक अच्छा मौका है कि वो होमगार्ड की इस भर्ती में ज़रूर आवेदन अप्लाई करें। और आवेदन करेंगे तो मे बी आपके चांसेस हैं कि आप सिलेक्ट हो जाएं। बहुत सारे पद हैं, आपको नौकरी मिल जाएगी, अच्छी खासी सैलरी होती है। ठीक है दोस्तों, चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपनी तैयारी करते रहें। Thank you.